अगर आप एक Trimmer खरीदने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो भी देख लेना, क्योंकि आज हमारे पास एक ऐसा भी Trimmer है जिसकी प्राइस, जिसका प्राइस मात्र चार सौ रुपये है। जिस Trimmer के बारे में बात कर रहा हूँ, ये रहा वो Trimmer, नोवा कंपनी का Trimmer है। गाइज इस वीडियो में करूंगा इसी Trimmer की अनबॉक्सिंग एंड मेरे अंदर भी चुल मची है कि 400 में इसके अंदर क्या-क्या फीचर देखने को मिलते हैं। एंड मैं आप लोगों को बताऊंगा कि चार सौ रुपया देने के बाद आपको ये Trimmer लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो गाइस चलिए इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इस Trimmer के अंदर हमें क्या कुछ खास फीचर देखने को मिल जाता है। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस ये रहा Trimmer का बॉक्स। इस Trimmer का जो नाम है वो है Nova N H T one zero four five. यह Trimmer का नाम ही है। यहाँ पे हमें कुछ फीचर्स देखने को नहीं मिलते, बस यहाँ पे जो स्किन फ्रेंडली ये सब मेंशन किया गया है। इसी के साथ इस Trimmer में हमें वन ईयर की वारंटी भी देखने को मिल जाती है। और एक खास बात, अगर आप इस Trimmer को ऑनलाइन परचेस करोगे तो आपको बहुत सारी कलर की वेराइटी भी देखने को मिल जाती है। तो चलिए इस Trimmer को अनबॉक्स करते हैं। सो गाइस बॉक्स ओपन करते ही अंदर हमें एक और बॉक्स देखने को मिल जाता है। चलिए इसे बाहर की तरफ निकाल लेते हैं। एंड यहाँ पे हमें बॉक्स में देखने को मिल जाता है, इस बॉक्स के अंदर हमें एक यूजर मैनुअल देखने को मिल जाता है जो कि कुछ इस तरह से इसे रखते हैं साइड में।
यहाँ पे बात करें अपने इस बॉक्स के बारे में तो यहाँ पे हमें कुछ लेंथ के कॉम्ब देखने को मिल जाता है, इसे हम कॉम्ब कहते हैं। तो यहाँ पे हमें एक थ्री एम एम का कॉम्ब देखने को मिल जाता है, सिक्स एम एम का एक कॉम्ब देखने को मिल जाता है एंड इसी के साथ यहाँ पे नाइन एम एम का एक कॉम्ब देखने को मिल जाता है जो कि लेंथ बढ़ाने या घटाने में मदद करेगा। इसको रखते हैं साइड में। एंड इसी के साथ गाइज यहाँ पे हमें एक चार्जिंग केबल देखने को मिल जाता है जो कि हम बड़े आसानी से इस Trimmer को चार्ज कर पाएंगे। इसको रखते हैं साइड में। यहाँ पे हमें एक क्लीनिंग ऑयल देखने को मिल जाता है जो कि हर Trimmer के साथ दिया जाता है। और यहाँ पे हमें एक नोवा का रिचार्जेबल बैटरी देखने को मिल जाता है। यहीं पे हमें एक क्लीनिंग ब्रश भी देखने को मिल जाता है।
मेरा Trimmer, चलिए इसे बाहर की तरफ निकाल लेता हूँ एंड बात करते हैं इसके क्वालिटी के बारे में। सो गाइस आप लोग इसकी क्वालिटी को देख ही सकते हैं, काफ़ी अच्छा क्वालिटी हमें देखने को मिल जाता है। ऊपर की तरफ हमें यहाँ पे ब्लू कलर का एक पेंट देखने को मिल जाता है और इसका जो बॉडी है वो पूरी तरह से प्लास्टिक का है, आप लोग देख सकते हैं। एंड इसी के साथ यहाँ पे हमें नोवा कंपनी की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। साइड पोजीशन पे हमें एक बटन देखने को मिल जाता है जो कि पावर ऑफ या ऑन का है। नीचे की तरफ हमें एक चार्जिंग इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। इसी के साथ गाइस बैक साइड में हमें यहाँ पे सेल लगाने का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि हम इस बैटरी को लगा सकते हैं। एंड नीचे के साइड गाइस यहाँ पे हमें एक चार्जिंग पॉइंट देखने को मिल जाता है जो कि इस केबल की मदद से हम बड़े आसानी से इस Trimmer को चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए इस सेल को लगा देते हैं। सो गाइस मैंने सेल लगा दिया है, अब चलिए इसे स्टार्ट करते हैं।
तो आप लोग देख सकते हैं ये जो Trimmer है वर्किंग कंडीशन के अंदर है। अब बात करें इसके फीचर्स के बारे में गाइस, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें सिल्वर कलर का एक ब्लेड देखने को मिल जाता है, जो कि इस ब्लेड का जो एम mm है वो है 0.25 mm। मतलब अगर आप इस Trimmer की मदद से क्लीन शेविंग करना चाहेंगे तो क्लीन शेविंग आप बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर आप बियर्ड सेट करना चाहेंगे तो बड़े आराम से कर पाएंगे। इसी के साथ गाइज यहाँ पे हमें कुछ लेंथ देखने को मिल जाते हैं जो कि हम इसमें बड़े आसानी से फिट कर सकते हैं। अब कैसे फिट करना है चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। कुछ इस तरह से बड़े आसान तरीके से हम यहाँ पे फिट कर देंगे तो ये 9 mm, अगर आप बियर्ड सेव करेंगे या हेयर कट करेंगे तो ये आपका 9 mm लेंथ पर कटिंग करेगा। तो आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमें यहाँ पे तीन कॉम्ब देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से मैंने आप लोगों को पहले बताया 9 mm, 3 mm एंड 6 mm का कॉम्ब देखने को मिल जाता है। यहाँ पे बात करें Trimmer के बैकअप के बारे में कि ये कितने मिनट या कितने घंटे का बैकअप देगा। अगर आप इसे 8 घंटा चार्ज करते हो, चार्जिंग जो टाइम है इसका 8 घंटा, अगर आप इसे 8 घंटा चार्ज करोगे तब जाकर आपको ये 30 मिनट, केवल 30 मिनट का बैकअप देगा। तो सो गाइज अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये Trimmer आप लोगों को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो प्राइस अगर देखा जाए तो इसका जो प्राइस है वो है चार सौ रुपये। चार सौ रुपये के हिसाब से इसके अंदर जो फीचर्स दिया गया है, मैं सही बताऊं तो बहुत ज़्यादा और बहुत अच्छे फीचर्स दिए गए हैं चार सौ रुपये में। क्योंकि अगर आप आठ सौ, नौ सौ रुपये का भी Trimmer खरीदने जाओगे तो इतने अच्छे फीचर्स हमें देखने को नहीं मिलते। हाँ, वहाँ पे जो बैकअप टाइम रहता है Trimmer का वो ज़्यादा रहता है, पैंतालीस मिनट, पचास मिनट, बट यार चार सौ रुपये में तीस मिनट का बैकअप मिल रहा है तो मुझे नहीं लगता कि कम मिल रहा है। आप खरीद सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ यार इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। इस छोटे से वीडियो में इतना ही, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।